राजिस्तान के जैपूर से एक दिल को जगजोड़ देने वाली खबर सामने आई है जमवा रामगड के कनोता थाना छेतर में एक महिला की जलीवी लाश मिलने से इलाकी में संसनी फैल गई है वही पुलिस ने मामला दरचकर आगी की जान शुरू कर दी है दरसल जमवा रामगड के कनोता थाना छेतर के पापट रोड पर एक महिला की जलीवी लाश शड़क के किनारे पड़ी मिली वही महिला की लाश की जानकारी मिलते ही आसपास के गरामिडों की भारी भीड लग गई जिसके बाद मामले की जानकारी मिलते ही कनोता थाना पुलिस मौके पर पहुँची और घटना स्तल का मौयना कर आगे की जाच में जुट गई है मईस घटना के सामने आते ही अब राजनीती भी तेज हो गई है और विपक्ष कॉंग्रेस पर जमका निशाना साध रहा है मही बीजेपी के नेता अमित मालविया ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि अशोग गहलोज सरकार के कुशाशन में दरिंदों ने ऐसी अंगिनत महिलाओं को बेहरमी से मौत के घाट उतार दिया कि राहुल गांधी कॉंग्रेस सरकार में महिलाओं पर हो रहे अपराधों पर मूँ खोलेंगे वही बीजेपी प्रवक्ता शेहजाद पूनेवाला ने भी गहलोज सरकार पर हमला करते हुए कहा कि महिलाओं के साथ सबसे ज़्यादा जो अत्यचार हो रहा है वे राहिस्तान में है वलातकार में महिला शोशन में चाहे वो महिलाएं आदिवासी समाज की हो चाहे वो महिलाएं दलिच समाज की हो चाहे वो महिलाएं माइनर हो उनके साथ सबसे ज़्यादा उत्पीडन की घटनाएं अगर किसी भी प्रदेश में घटित हुई है और जिस प्रदेश में सबसे ज़्यादा ऐसी घटनाए होने के बाद कोई कारवाई नहीं होती है वो राजस्थान है बताते कि महिला का जला हुआ शव 29 सितंबर की सुबह सेड़क पर मिला था और अपराधियों ने महिला की हत्या कर पहचान छुपाने के इरादे से शब को जलाने की कोशिश की है वहीं आग की लप्टों से बबूल की पेड की तहनिया भी जली भी मिली है जानकारी पर मौके पर पहुची फॉरेंसिक टीम ने मामले की जाज शुरू कर दी है अभी तक महिला की पहचान नहीं हो पाई है लेकिन पुलिस जाज में जुटी हुई है